डियर स्टूडेंट, हमारे study channel THELIFELINECOACHINGCENTRE में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज की इस क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं class 11th math NCERT से चैप्टर नंबर 1 sets यानी समुच्चय का एक्सरसाइज नंबर 1.3 का introduction. ठीक है, तो आइए बिना किसी देरी के आज हम शुरू करें एक्सरसाइज 1.3 के introduction सेक्शन का। तो देखिए बच्चों, introduction क्लास इसका जो है, इसमें हमें सबसे पहले पढ़ना है कि सबसेट क्या होता है। सबसेट क्या होता है, ठीक है, हमें पढ़ना है सबसेट क्या होता है, यानी कि उपसमुच्चय किसे कहते हैं। उपसमुच्चय क्या पढ़ना है बच्चों, उपसमुच्चय। ठीक है, इसमें हमें सबसे पहले पढ़ना है उपसमुच्चय। ये सबसेट यानी उपसमुच्चय हम किसे कहते हैं। सपोज that कि हमने एक सेट लिया बी, ठीक है, और इसके एलिमेंट हैं 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, और एक सेट और हमने लिया जिसको हमने नाम दिया ए, सेट ए, जिसमें जो है 3 6 5 हमने एलिमेंट लिया। ठीक है, तो अब आपसे पूछता है कि क्या यह सेट ए जो है इस सेट बी का सबसेट कहलाएगा यानी उपसमुच्चय कहलाएगा। तो इसका शर्त क्या होता है कि अगर इस सेट ए का प्रत्येक एलिमेंट इस सेट बी का भी है तो कहेंगे कि सेट ए जो है सेट बी का एलिमेंट सबसेट हो जाएगा। ठीक है, मीन्स कि अगर यहाँ पे देखा जाए 3 इसमें है, इस सेट में 3 है तो हाँ 3 है। ठीक है, इस सेट में 6 है तो इस सेट में 6 है तो जी हाँ है। अगर इसमें 5 है तो इसमें 5 है तो हाँ है। ठीक है, इस तरह से हमने देखा क्या कि सेट ए में जितने भी एलिमेंट है वह सभी एलिमेंट्स इसमें भी है। जैसे 3 इसमें है तो 3 इसमें भी है, 6 इसमें है तो 6 इसमें भी है, 5 इसमें है तो 5 इसमें भी है। ठीक है, तो अगर इस तरह से बन रहा है कि इस सेट का प्रत्येक एलिमेंट इस सेट में भी हो तो सेट ए जो है, सेट ए जो है वह कहलाएगा सबसेट, उपसमुच्चय। किसका भाई? उपसमुच्चय। किसका? उपसमुच्चय, उपसमुच्चय कहलाएगा। सेट ए जो है उपसमुच्चय होगा किसका भाई? तो बी का। ठीक है, ए जो है बी का समुच्चय, उपसमुच्चय कहलाएगा। इसको इस तरह से लिखिए तो यहाँ पे सेट ए जो है, सेट ए वह सेट बी का, सेट बी का, बी का उपसमुच्चय कहलाएगा। क्या कहलाएगा भाई? उपसमुच्चय। ठीक है, यानी सेट ए जो है सेट बी का उपसमुच्चय कहलाएगा। अब देखिए कि सेट ए जो है सेट बी का उपसमुच्चय है तो क्या हम इस तरह से लिखेंगे? जी नहीं। समुच्चय अगर उपसमुच्चय बनता है तो उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके से।
इसका मतलब क्या हुआ कि सेट ए जो है सेट बी का उपसमुच्चय है, ठीक है। अगर यही जो है समुच्चय नहीं होता, जैसे कि एक हमने सी लिया, ठीक है, सी सेट लिया जिसमें हमने एलिमेंट दिया एट सिक्स फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं क्या भाई कि इसमें फाइव है, इसमें भी है, सिक्स है, सिक्स है, बट एट जो है इसमें है, इसमें नहीं है, यानी कि इसका प्रत्येक एलिमेंट इस सेट में नहीं है, ठीक है। अगर कंपेयर किया जाए तो इसका प्रत्येक एलिमेंट इस सेट में नहीं है, मीन्स कि सेट सी जो है सेट बी का उपसमुच्चय नहीं कहलाएगा। तो जब नहीं कहलाएगा तो कैसे लिखेंगे भाई, तो सी जो है वह उपसमुच्चय नहीं है बी का, तो इसको जो है इस तरह से जो है उपसमुच्चय के साइन को लगा करके और उसको काट देंगे तो वो समुच्चय नहीं है, उपसमुच्चय नहीं है को दर्शा देता है, ठीक है। तो I hope कि इसमें आपको कोई समस्या नहीं है, ठीक है। मैं एक और एग्जांपल आपको देना चाहता हूँ, उससे पहले जो है थोड़ा सा हम परिभाषा की बात कर ले, ठीक है। तो परिभाषा हमारा क्या होता है देखेंगे जरा, इसका परिभाषा क्या हो जाएगा, तो वैसे वैसा दो समुच्चय, वैसा दो समुच्चय ए और बी, ए और बी, या ऐसे लिखते हैं इसको, यदि समुच्चय, यदि समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव, ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी का भी, बी का भी अवयव हो, ठीक है, अवयव हो, तो ए समुच्चय बी का उपसमुच्चय कहलाएगा, उपसमुच्चय कहलाता है, ठीक है जी। अगर जो है कि ए का प्रत्येक अवयव बी का भी अवयव हो तो कहेंगे कि ए समुच्चय जो है बी का उपसमुच्चय कहलाता है, ठीक है। आइए कुछ और एग्जाम्पल करते हैं, ठीक है। कॉमन एग्जाम्पल एक मैंने, मैंने एक सेट लिया, सेट ए लिया, ठीक है, जिसमें हमने एलिमेंट लिया वन थ्री, हमने एक सेट लिया, इसमें एलिमेंट लिया वन थ्री फाइव, और इधर एक सेट बी लिया, यह कहता है x such that x, set B जो है वह हुआ x such that x एक विषम प्राकृत है, विषम प्राकृत संख्या है तथा x जो है एक के छोटा बराबर बड़ा बराबर और पाँच से छोटा बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे एलिमेंट तो आपके सामने है, बट इसका जो है ये तो है सेट बिल्डर फॉर्म, इसको जो है आप रोस्टर में लिखो पहले। तो रोस्टर में लिखने के लिए क्या भाई, विषम प्राकृत संख्या जो एक से, तो एक हो जाएगा हमारा विषम प्राकृत संख्या, दो तो सम हो जाएगा, तीन हो जाएगा और फिर से पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो मिला क्या कि यहाँ पे ए जो है सेट बी का उपसमुच्चय कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इसका प्रत्येक एलिमेंट जो है इस भी सेट में है, इस भी सेट में है, इस भी सेट में है। अब यहाँ पे बात ये आता है कि क्या यह ए जो है, ए जो है समुच्चय उपसमुच्चय होगा बी का, ए जो है बी का उपसमुच्चय होगा, तो क्या बी भी जो है ए का उपसमुच्चय कहलाएगा? तो इस स्थिति में बी भी जो है ए का उपसमुच्चय कहा जा सकता है। और इसका पार्टिकुलर रीजन यह होता है कि यह तभी होता है कि ए बी का भी समु उपसमुच्चय हो जाए और बी ए का भी समुच्चय हो जाए। इसके होने के लिए शर्त ये होता है कि दोनों ही सेट जो होते हैं ए और बी, वह दोनों ही इक्वल सेट होते हैं, तब जाके यह कंडीशन बनता है, ठीक है। तो I hope कि अब समझ गए हैं कि सेट क्या है, ठीक है। सेट के कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, कुछ गुण होते हैं, आइए उसको चर्चा करते हैं। तो अब इसके कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में जानेंगे उपसमुच्चय के, ठीक है। उससे पहले थोड़ा सा इस एग्जाम्पल को यहीं पे रहने दिया जाए। जैसे कि ए जो एक सेट है वह है हमारा वन टू थ्री, ठीक है, और बी जो हमारा सेट है वह है one two three four five, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ए उपसमुच्चय है बी का, ठीक है, ए जो है बी का उपसमुच्चय है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, ए जो है बी का उपसमुच्चय है, A is the subset of B, ठीक है। चलिए इसकी कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ते हैं। जब ए बी का सबसेट है, यह कब, यदि यदि ए जो है बिलोंग्स करता हो ए से और ए जो है बिलोंग्स करता हो बी से, ठीक है। ध्यान से ये चीज़ें जो है जानना जरूरी है, क्योंकि इसका यूज आगे भी मिलने वाला है और उसको जो है उसका मिसलेनियस एक्सरसाइज में भी इसका यूज होने वाला है, ठीक है। अगर ए बी का उपसमुच्चय है कब होगा, जब ए जो है यानी कि किसी समुच्चय का एक एलिमेंट जो है वह सेट ए से भी बिलोंग करे और साथ ही साथ सेट बी से भी बिलोंग करे। इसका मतलब क्या है कि ए कोई एलिमेंट है तो वह ए से भी बिलोंग करना चाहिए और साथ ही साथ बी से भी बिलोंग करना चाहिए। ठीक है, ठीक है, अगर ए जो है बी का उपसमुच्चय है तब। ठीक है, दूसरा कि अगर कहा जाए कि ऐसा हो जाए कि ए बिलोंग्स, ए जो है सबसेट हो बी का और बी जो है सबसेट हो ए का, तो ऐसा कब होता है? ए जो है सबसेट हो बी का और बी जो है सबसेट हो ए का, तो यह तब हो सकता है जब, जब जो है ए सेट ए जो है बराबर हो सेट बी के। ठीक है, याद रखेंगे ए बी का उपसमुच्चय हो, बी ए का भी उपसमुच्चय है, तो इस स्थिति में जरूरी है कि सेट ए जो है बराबर होगा सेट बी के, तभी ऐसा कंडीशन बन सकता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे कहता है कि रिक्त समुच्चय जो होते हैं, यानी कि रिक्त समुच्चय जिसको हम फाइनाइट सॉरी एम्प्टी सेट बोलते हैं, रिक्त समुच्चय जो होता है समुच्चय, वह प्रत्येक किसी भी समुच्चय का रिक्त समुच्चय जो है किसी भी किसी भी समुच्चय का समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। याद रखेंगे इस बात को, ठीक है, कि रिक्त समुच्चय जो होता है किसी भी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। लाइक एज कि फाई हो एक तरफ और एक तरफ सेट बी हो और इसमें एलिमेंट दिए हो वन टू थ्री, ठीक है, तो क्या यह फाई जो है इस, इस सेट का सबसेट कहलाएगा? तो जी बिल्कुल कहलाएगा, phi is the subset of B. ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इधर देखेंगे हम, ए जो है सबसेट है बी का, ठीक है, ए जो है सबसेट है बी का और ए बराबर नहीं है बी के, ए बराबर नहीं है बी के, ठीक है, याद रखिएगा ए सबसेट है बी का और ए जो है बराबर नहीं है बी के, यानी सेट ए जो है सेट बी के बराबर नहीं है, तब जो है ए जो है वह कहलाता है सेट ए जो है सेट ए क्या कहलाता है भाई? उचित समुच्चय, उचित समुच्चय। क्या कहलाता है भाई? उचित समुच्चय, ठीक है। अगर ए जो है सबसेट है बी का और सेट ए जो है बराबर नहीं है सेट बी के, तो ए जो है वह उचित समुच्चय कहलाता है, और वहीं पे सेट बी जो है, सेट बी जो है वह अधिक समुच्चय कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? अधिक समुच्चय, अधिक समुच्चय कहलाता है, ठीक है। अगर सेट ए जो है उचित समुच्चय, सॉरी सेट ए जो है बी का सबसेट है और ए बराबर नहीं है बी के, तो सेट ए जो है उचित समुच्चय कहलाता है, जबकि सेट बी जो है अधिक समुच्चय कहलाता है, ठीक है। समुच्चय को हम इसको देखो, अधिक समुच्चय को हम सुपर सेट भी बोलते हैं, अधिक समुच्चय को सुपर सेट भी बोलते हैं, और उचित समुच्चय को जो है हम प्रॉपर सेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? प्रॉपर सेट। उचित समुच्चय को प्रॉपर सेट और अधिक समुच्चय को सुपर सेट बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा। चलिए इन चीजों को एक बार और से देख लेते हैं क्योंकि जरूरी है ये चीज। अगर ए जो है बी का सबसेट है तो यह कब होगा? तो ए जो है, यदि ए जो है सेट ए का भी एलिमेंट हो और वही ए जो है सेट बी का भी एलिमेंट हो, तब जो है ए सबसेट होगा बी का। अगर ए जो है सबसेट हो गया बी का और बी भी जो है सबसेट हो गया ए का, तो यह कब होगा? जब ए सेट जो है बी सेट के बराबर हो। रिक्त समुच्चय किसी भी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, जैसे कि फाई जो है इस सेट बी का उपसमुच्चय कहलाएगा। यहाँ पे बात किया जाए तो ए सबसेट है बी का और यदि ए बराबर नहीं हो बी के तो सेट ए जो है उचित समुच्चय यानी प्रॉपर सेट और सेट बी जो है अधिक समुच्चय यानी सुपर सेट कहलाता है, ठीक है। I hope कि कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आप हमें बताओ कि <coughs> इस सेट में और इस सेट में, ठीक है, ये तो है ना सबसेट है, ए जो है बी का सबसेट है, तो यह सेट क्या कहलाएगा भाई? तो यह सेट उचित कहलाएगा, उचित सेट कहलाएगा, क्योंकि ये जो सेट है इसके इक्वल तो नहीं है। इक्वल का मतलब क्या, जितना एलिमेंट, जो जो एलिमेंट इसमें है वही वही एलिमेंट इसमें भी चाहिए, उससे अधिक नहीं, ठीक है। समान समुच्चय हम पीछे पढ़े हुए हैं ना, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे जो है ये वन टू थ्री है और यहाँ पे जो है one two three four five है, तो ए जो है बी के इक्वल नहीं है, तो इस तरह से ये हुआ हमारा उचित समुच्चय और ये हो जाएगा हमारा अधिक समुच्चय यानी कि सुपर सेट कहलाएगा ये अधिक समुच्चय, ठीक है, ठीक है, तो इन बातों को आप याद रखोगे। और अब जो है हम चलेंगे कुछ उदाहरण करेंगे, कुछ एग्जाम्पल करेंगे और देखेंगे कैसे जो है इनके सवालों को सॉल्व किया जाता है। चलिए नंबर नाइन, ठीक है, ये है आपकी बुक का एग्जाम्पल नंबर नाइन। ठीक है, कह रहा है कि यहाँ पे दिया है फाई एक, फाई एक रिक्त समुच्चय ए बी और सी, यहाँ पे चार सेट आपको दे दिए हैं, फाई ए बी सी, चार सेट। ठीक है, पूछ रहा है कि प्रत्येक समुच्चय युग्म के बीच सही प्रतीक भरिए, इन दोनों ही प्रतीकों में से जो है सही प्रतीक भरिए, मीन्स कि सबसेट और डजंट सबसेट का साइन आपको फिल करना है इनके बीच। ठीक है, आइए देखते हैं फाई और बी, यानी कि फाई और बी, ये फाई सेट और यानी कि एम्प्टी सेट और सेट बी के बीच इन दोनों में हमें चेक करना है कि क्या फाई जो है इसका सबसेट होगा। तो हमने बताया था कि फाई जो है सभी का सबसेट होता है, मीन्स कि ये सबसेट होगा। ठीक है, दूसरा बात किया जाए, थोड़ा सा डाल दिया जाए, चलिए जी, दूसरा कह रहा है कि सेट ए जो है बी का सबसेट कहलाएगा। तो देखिए भाई, सेट ए में वन है, इसमें भी वन है, थ्री है तो इसमें थ्री नहीं है, इसमें जो है क्या भाई थ्री नहीं है, मीन्स कि यह सबसेट नहीं होगा। ठीक है, सबसेट नहीं होगा। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ए जो है सी का सबसेट होगा, तो ए जो है ए में है वन तो सी में भी है वन, थ्री है तो थ्री है, यानी कि जो एलिमेंट इसमें है वो इसमें भी है, मीन्स कि यह जो है सबसेट है। ठीक है, बात किया जाए बी और सी का, तो इसमें वन है, इसमें भी वन है, इसमें फाइव है, इसमें भी फाइव है, इसमें नाइन है तो इसमें भी नाइन है, यानी कि ये भी सबसेट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आइए, ये है आपकी बुक का एग्जाम्पल नंबर टेन। ठीक है, ठीक है, देखिएगा, मान लीजिए ए जो है सेट ए जो है ए ई आई ओ यू है और सेट बी जो है ए बी सी डी है। क्या ए बी का, ए जो है बी का, ए जो है बी का उपसमुच्चय है? तो देखा जाए इसमें ए है तो इसमें भी ए है, इसमें ई है तो इसमें जो है ई नहीं है, मीन्स की जो है ए जो है सबसेट नहीं होगा बी के। ठीक है, आगे फिर कह रहा अब, अब कारण पूछ रहा है कि क्यों, तो क्यों, क्योंकि कह देंगे कि ए जो है belongs to set A but ऐसे लिख देंगे ई, ये ई जो है E belongs to set A but E doesn't belongs to set B. ठीक है, ये हो गया इसका रीजन भी। ठीक है, चलो कह रहा है कि क्या बी ए का उपसमुच्चय है, यानी ये वाला सेट जो है इसका उपसमुच्चय होगा। चलिए देख लेते हैं भाई, इसको हटाइए अब।
इसमें ए है तो इसमें भी ए है, इसमें बी है, इसमें बी नहीं है ना, इसमें बी नहीं है ना, मीन्स कि ये क्या हो जाएगा भाई कि बी जो है सबसेट नहीं होगा ए का। रीजन क्या हो जाएगा, रीजन क्या हो जाएगा, क्योंकि बी जो है belongs to B but B जो है doesn't belongs to set A, ठीक है। तो ये इसका रीजन भी हो गया, ठीक है। तो I hope कि इसमें जो है कि कोई दिक्कत नहीं है, हम आराम से फाइंड कर ले रहे हैं कि भाई सबसेट है या नहीं है, और उसका रीजन भी दे दिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं, एक एग्जाम्पल और करेंगे। तो आइए एक और एग्जाम्पल हम लेके आए हैं, ये आपके बुक का एग्जाम्पल नंबर इलेवन है, ठीक है। तो इससे पहले जो है हमें थोड़ा सा समझना है concept of, concept of belongs to, belongs, belong to, और दूसरा हमें समझना है concept of subset and subset. Belongs to का कॉन्सेप्ट जो है यानी संबंध है या नहीं किसी सेट का, किसी एलिमेंट का किसी सेट से संबंध है या नहीं, इसको हम लोगों ने पीछे भी पढ़ रखा है, ठीक है। लेकिन यहाँ भी थोड़ा सा इस कंसेप्ट को समझेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। आइए देखिए समझते हैं। सपोज that कि हमने एक सेट लिया ए, ठीक है, ए जो है एक सेट लिया, तो इसमें हमने एलिमेंट लिया टू फोर सिक्स, ठीक है, हमने एलिमेंट लिया टू फोर सिक्स, और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोर जो है सेट ए का, यानी कि सेट ए, सेट ए का जो है, सेट ए का जो है सबसेट होगा या बिलोंग्स टू होगा, यानी इसके बीच हमें साइन भरना है बिलोंग्स टू और सबसेट में, ठीक है, इन दोनों साइन में कोई एक यहां भरना है, तो इसमें क्या होगा, ठीक है, तो इसमें सबसेट भराएगा या बिलोंग्स टू भराएगा, इस चीज को समझिएगा ध्यान से। देखिएगा ये फोर जो है इस सेट से बिलोंग कर रहा है, यानी इस सेट में ये फोर है, तो कहेंगे कि भाई ये फोर जो है इस सेट से बिलोंग कर रहा है, तो मीन्स कि बिलोंग्स टू हो जाएगा, ठीक है। और सबसेट भी तो यही कहता है ना, सबसेट भी यही कहता है ना कि जो भी एल, जो भी सेट हो, जो भी सेट हो वह दूसरे सेट में जाना चाहिए, मतलब इस दूसरे सेट का पार्ट होना चाहिए, दूसरे सेट का भाग होना चाहिए। तो ये फोर जो है, अगर बात किया जाए पार्ट का, जैसे कि हमने आपको बताया है कि ए सब ए जो है ए वन टू थ्री ये एक सेट है और बी जो है ये एक सेट है, ठीक है, तो इसका प्रत्येक एलिमेंट जो है इस सेट का भी है, माने कि इसका हर एलिमेंट जो है इसका भी एक पार्ट है, तो कहेंगे कि ए जो है सबसेट है बी का, यही ना बात हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख क्या रहे हैं कि ये फोर जो है ये भी तो इसका पार्ट है, तो क्या यहाँ पे सबसेट का साइन भर देंगे? बिल्कुल नहीं, ऐसे गलती कभी नहीं करेंगे। क्यों? समझिएगा कि ये फोर के बीच जो है सेट ए के साथ सबसेट कब लगेगा, कब लगेगा? अगर यहाँ पे हमें सबसेट का साइन, इस साइन को यूज करना है तो उसके पहले जो है हमें इसको सेट बनाना होगा। अगर ये सेट में नहीं है तो यह कभी भी सबसेट नहीं होगा। यहाँ पे क्या है, ये सेट थोड़ी है, ये तो एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब ये कहता है कि सबसेट क्या होते हैं कि दो सेट ए और बी, सबसेट कब होगा ए, जब ए का प्रत्येक एलिमेंट बी में भी हो तो कहा जाएगा कि वह दोनों, यानी ए जो है बी का सबसेट है। क्या कहेगा भाई, ए जो है बी का सबसेट है। तो यहाँ पे ये तो सब, ये तो सेट नहीं है, ये तो एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। बट अगर इसको सबसेट भरना है यहाँ पे तो उससे पहले इसको हमें बनाना होगा क्या भाई, सेट बनाना होगा। तो अब ये सेट है, अब यहाँ पे हम भर सकते हैं बिलोंग्स टू, सॉरी सबसेट का साइन। ठीक है, यहाँ पे हम भर सकते हैं अब सबसेट का साइन। ठीक है, तो प्रॉब्लम यहाँ पे तो सॉल्व होती है। एक क्वेश्चन और कर देते हैं इस पे थोड़ा सा। अगर इसमें टू पूछ दे, ठीक है, तो एलिमेंट टू फोर सिक्स इधर है, तो ये क्या भराएगा भाई, बिलोंग्स टू। ठीक है, अगर वही ऐसे दे देता है, सेट में देता है, तब जो है अगर ये दिया है तो यहाँ पे भरा जाएगा क्या भाई, सबसेट। ठीक है, कोई दिक्कत? लेकिन आइए थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा, कंफ्यूजन होगा, ध्यान से, बहुत ही ध्यान से, बारीक चीज है। अगर हमने एक सेट लिया बी, ठीक है, बी हमने एक सेट लिया जिसमें एलिमेंट लिए थ्री फोर फाइव और इधर में हमने लिया सिक्स। ठीक है, देखिएगा ध्यान से, ये है हमारा सेट बी और ए, ए इक्वल्स टू जो है, सॉरी इसको सेट नहीं कहते हैं। आइए अब आपसे पूछा जाए कि फोर और फाइव और इधर थ्री फोर फाइव और सिक्स, यहां पे बिलोंग्स टू भराएगा या सबसेट भराएगा? वीडियो को पॉज कीजिए, रिप्लाई दीजिए। ये जो है इस सेट का सबसेट कहलाएगा या बिलोंग्स टू कहलाएगा, बताइए फटाफट। चलिए, जो लोग नहीं समझ रहे हैं उस ध्यान से देखिए बाबू। देखो ये जो है बात किया जाए पार्टिकुलर इसका, तो ये जो है इस सेट का क्या है, ये जो है इस सेट का क्या है, एक एलिमेंट है ना, एलिमेंट है ना, है कि नहीं? याद करो सेट ऑफ सेट पढ़े थे हम लोग, समुच्चयों का समुच्चय, वहां पे हमने बताया था ना कि जब समुच्चय के अंदर एक समुच्चय आ जाए तो वह समुच्चय जो है इस बड़े वाले समुच्चय का एलिमेंट होता है, ठीक है। तो ये एलिमेंट हुआ ना, तो ये तो एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, सेट को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। मीन्स कि यहाँ पे क्या भराएगा भाई, क्या भराएगा, बिलोंग्स टू। याद रहे क्या भराएगा, बिलोंग्स टू, ठीक है। अगर यहाँ पे सबसेट का साइन भरना हो तो क्या करना होगा भाई, तो इसको जो है हमें इस तरह से लिखना होगा। इस तरह से अगर पूछता है तो वह यहाँ पे अब सबसेट भरा जा सकता है, क्योंकि अब जो है ये क्या हो गया है, एक सेट जो है, एक सेट का कंपेयर इस सेट से किया जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है यह क्या होगा, बिलोंग्स टू होगा, क्योंकि ये ऑलरेडी एक सेट है जिसमें एलिमेंट ये है, ये वाला सेट, अंदर वाला सेट जो है एलिमेंट है, और ये बड़ा वाला एक सेट है जो इस सेट से इस सेट का जो है क्या कहलाएगा, सबसेट कहलाएगा, ठीक है। I hope clear है। चलिए अब इस एग्जाम्पल को हम करेंगे तब हमसे एग्जाम्पल होगा इजी वे में। चलिए सॉल्यूशन क्वेश्चन पढ़ा जाए, ए बी सी तीन समुच्चय है, ए बिलोंग्स टू बी, इसके लिए उदाहरण भी देने के लिए पूछा है, ठीक है। तो ए जो है, ए जो है एक सेट है जो बिलोंग करता है सेट बी से। इसका मतलब क्या है, ए बिलोंग्स टू बी का मतलब कि ए जो है एक सेट है, क्योंकि सेट को हम कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं ना। ये सेट है बी सेट से बिलोंग करता है, मीन्स कि अगर हमने कहा कि माना A equals to two three, एक सेट हमने मान लिया टू थ्री, ठीक है, बिलोंग्स करता है बी से, यानी कि बिलोंग्स करता है बी से, तो बी भी एक ऐसा सेट होगा जिसमें जो है ये ए जो है, ए जो है पूरा सेट ए जो है वह आ जाए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सपोज that कि फोर फाइव और ये टू थ्री, ठीक है। अब ये ए सेट जो है बी का एलिमेंट है, ठीक है, ठीक है। अब चलो आगे क्या कह रहा है, तथा बी सबसेट है सी का, बी सबसेट है सी का, तो एक सबसेट है सी का, तो सी एक ऐसा सेट होना चाहिए जिसमें जो है बी का पूरा एलिमेंट उसमें आ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा four five two comma three comma six कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने तीन सेट ले लिया, ए जो बी का, बी से बिलोंग कर रहा है, ठीक है, बी जो है सी का सबसेट है तो है भाई, देखो यहाँ फोर है तो यहाँ फोर है, यहाँ फाइव है तो यहाँ फाइव है, यहाँ टू थ्री है तो यहाँ पे टू थ्री है एलिमेंट, ये एक ऑलरेडी सेट, तो ये सेट और ये सिक्स है, ठीक है, एक सेट हमने ये लिया। तो अब क्या कह रहा है कि क्या ये ए जो है इसका सबसेट होगा, ए जो है सबसेट होगा सी का। तो आप हमें बताओगे कि इधर में है फोर फाइव, ठीक है, और टू कॉमा थ्री और कॉमा सिक्स भी है, ठीक है, और इधर में आपसे पूछा है क्या भाई, यहाँ पे दे दे टू कॉमा थ्री, ठीक है, और यहाँ पे आपको भरना हो क्या भाई, तो आपको भरना हो बिलोंग्स टू और सबसेट, ठीक है, इन दोनों साइन को तो क्या भरोगे, ऑफ कोर्स आप भरोगे क्या भाई, बिलोंग्स टू, क्योंकि ये जो है एक एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे जो है इस सेट का ये एलिमेंट रिप्रेजेंट हो रहा है, मीन्स कि ये बिलोंग्स टू होगा। अगर सबसेट होता तो इसके लिए हमें क्या करना होता, इस तरह से कुछ रखना पड़ता, तब जाके यहाँ पे हम क्या कर पाते, सबसेट को भर पाते। हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ ना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डजंट सबसेट, ठीक है, यानी ए जो है सी का सबसेट नहीं होगा, यही हमारा उत्तर हो गया, ठीक है। I hope कि इसमें कोई समस्या नहीं आई होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और हमें पढ़ना है वास्तविक संख्याओं, वास्तविक संख्याओं के समुच्चयों के उपसमुच्चय, समुच्चयों के उपसमुच्चय, ठीक है जी। हमें पढ़ना है वास्तविक संख्याओं के समुच्चयों के उपसमुच्चय, ठीक है। चलो वास्तविक संख्याओं के समुच्चयों के उपसमुच्चय के बारे में पढ़ने से पहले थोड़ा सा इसके बारे में बात करते हैं वास्तविक संख्या के। तो बाबू देखो, वास्तविक संख्या को अगर नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट किया जाए तो यह माइनस इन्फिनिटिव से प्लस इन्फिनिटिव के बीच आता है, वह कुछ भी हो सकता है। सपोज that इधर में आ सकता है minus three, minus four, sorry minus two, ठीक है, minus one, zero, one, two, three, ऐसे ये आ सकता है। अब इसके बीच भी जो है अनंत, अनंत इनफाइनाइट, अगर दो पार्टिकुलर किसी नंबर के बीच की बात किया जाए तो इसके बीच भी इनफाइनाइट रियल नंबर हो सकते हैं, हो सकते हैं ना, वास्तविक संख्या हो सकता है या नहीं हो सकता है, हो सकता है, ठीक है। चलो थोड़ा सा वास्तविक संख्या के बारे में और थोड़ा सा, वैसे जब हम चैप्टर को शुरू किए थे तो एक्सरसाइज 1.1 के इंट्रोडक्शन में उसकी बात की थी हम लोगों ने, लेकिन फिर से एक बार जो है वास्तविक संख्या को देखते हैं हम। वास्तविक संख्या, ठीक है। अगर ये नहीं आप ठीक से पढ़े हो ना तो नाइन्थ या टेंथ का जो है, नाइन्थ टेंथ किसी का जो है चैप्टर वन का स्टार्टअप देख लेना, वहाँ पे जो है पूरा नंबर सिस्टम पढ़ाया गया है, ठीक है। चलो, वास्तविक संख्या में हम लोगों ने पढ़ा था कि वास्तविक संख्या जो होता है वह या तो वह होता है परिमेय, परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय, अपरिमेय संख्या का समुच्चय, ठीक है। परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का समुच्चय होता है कौन? वास्तविक संख्या। अब परिमेय संख्या में क्या क्या आता है भाई? तो परिमेय संख्या, इसके पहले बात कर ले, परिमेय संख्या के समुच्चय को हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, पढ़े भी थे इस बात को। परिमेय संख्या में क्या क्या आ सकता है भाई? तो यह आ सकता है हमारा इंटीजर, यानी कि पूर्णांक। क्या आ सकता है भाई? पूर्णांक, इंटीजर, ठीक है। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे भाई? इंटीजर के समुच्चय को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? तो जेड से, ठीक है। अब इंटीजर भी कई तरह के होते हैं ना, इंटीजर भी तीन तरह के, एक इधर minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, इधर भी इनफाइनाइट और इधर भी ये इनफाइनाइट जाता है, ठीक है, ठीक है। ये हो गया आपका इंटीजर, ठीक है। अब इंटीजर में भी कई तरह के इंटीजर होते हैं, इधर होते हैं पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है, इधर होता है निगेटिव इंटीजर, यानी कि धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक, ठीक है। और ऋणात्मक पूर्णांक के समुच्चय को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? जेड माइनस से। और धनात्मक पूर्णांक के समुच्चय को हम रिप्रेजेंट करते हैं जेड प्लस से, ठीक है। और ये होता है हमारा जीरो इंटीजर, ठीक है। और एक चीज और भी बात किया जाए तो ये पॉजिटिव इंटीजर जो होता है उसे नेचुरल नंबर भी बोला जाता है, नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या भी बोला जाता है, ठीक है। वहीं पे अगर इसमें जीरो को ऐड कर लिया जाए, ठीक है, तो यह हो जाता है हमारा होल नंबर, ठीक है जी, होल नंबर।
होल नंबर हो जाता है, कोई दिक्कत इसमें? और ये तो निगेटिव इंटीजर होता है, ठीक है। परिमेय संख्या में भी दो तरह की परिमेय संख्याएं होती हैं, एक शांत और एक अशांत, ठीक है, यानी टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, ठीक है। और इरेशनल नंबर क्या होते हैं भाई? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, ठीक है, ठीक है। I hope कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टी से, इसके अपरिमेय के संख्याओं के समुच्चय को टी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। नेचुरल नंबर को हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। वहीं पे होल नंबर को हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, किससे भाई? डब्ल्यू से, ठीक है, ठीक है। तो इन चीजों को थोड़ा सा आप पीछे चल करके जो है देख, देख सकते हैं, मैंने मोटा मोटी यहाँ पे सारी बातें बता दी, ठीक है। आइए अब बात करते हैं वास्तविक संख्याओं के समुच्चयों के उपसमुच्चय। तो बच्चों बताओ कि अगर हम कहें कि वास्तविक संख्या जो है एक खुद एक समुच्चय है, ठीक है, और एक समुच्चय परिमेय संख्या है, वास्तविक संख्या के समुच्चय को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? आर से, ठीक है। तो क्या यह परिमेय संख्याओं का समुच्चय जो है वास्तविक संख्या के समुच्चय होगा या नहीं होगा? आप कहोगे बिल्कुल होगा सर। क्या भाई आर जो है, सॉरी क्यू जो है क्या होगा? क्यू जो है सबसेट होगा ना आर का, क्यू जो है सबसेट होगा आर का, क्योंकि वास्तविक संख्या के अंदर यह परिमेय संख्या जो है टोटली वास्तविक संख्या के अंदर आ जाएगा, मीन्स कि क्यू जो है आर का सबसेट होगा, ठीक है, क्यू जो है आर का सबसेट होगा, ठीक है। आगे बात किया जाए तो परिमेय संख्या का जो है पूर्णांक जो है, पूर्णांक संख्या यानी कि इंटीजर जो है वह सबसेट हो जाएगा परिमेय संख्या का। पूर्णांक जो है, प्रत्येक पूर्णांक संख्या जो है एक परिमेय संख्या होता है, ये भी हम जानते हैं, क्योंकि देख लो वन बाई वन लिख सकते हैं, टू बाई वन लिख सकते हैं, थ्री बाई वन लिख सकते हैं ना, ठीक है। तो प्रत्येक पूर्णांक संख्या एक परिमेय संख्या होता है, यानी कि इसका समुच्चय जो है इस परिमेय संख्या का उप समुच्चय हो जाएगा, ठीक है। आगे मैं बात करूं तो पॉजिटिव इंटीजर जो है, पॉजिटिव इंटीजर जो है सबसेट हो जाएगा किसका भाई? इंटीजर का। ऐसा भी हो सकता है, या फिर पॉजिटिव इंटीजर जो है सबसेट हो जाएगा किसका? आर, सॉरी क्यू का, क्यू का भी हो जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे देखा जाए तो यह जो है, ये जेड जो है क्यू का तो होगा ही होगा, साथ ही साथ आर का भी सबसेट हो जाएगा, ठीक है। और पॉजिटिव इंटीजर जेड का सबसेट तो होगा ही होगा, यानी पूर्णांक का सबसेट होगा ही होगा, साथ ही साथ क्यू का भी हो जाएगा और साथ ही साथ आर का भी हो जाएगा, यानी रियल नंबर का भी हो जाएगा, वास्तविक संख्या का भी हो जाएगा, ठीक है। आगे वैसी बात किया जाए तो नेचुरल नंबर का जो समुच्चय है वह सबसेट होगा किसका भाई? जेड का। पूर्णांक संख्या में टोटल नेचुरल नंबर आ जाता है, यानी कि नेचुरल नंबर जो है जेड का सबसेट होगा और जेड जो है क्यू का सबसेट होगा और क्यू जो है आर का सबसेट होगा। कोई दिक्कत इसमें? उसी तरह से होल नंबर जो है वह नेचुरल नंबर का सबसेट होगा और नेचुरल नंबर जो है वही होल नंबर जो है जेड का भी सबसेट हो जाएगा, क्योंकि नेचुरल नंबर जब जेड का सबसेट होता है तो होल नंबर भी जेड का सबसेट हो जाएगा। साथ ही साथ रैशनल नंबर का भी हो जाएगा और साथ ही साथ रियल नंबर का भी हो जाएगा। ठीक है, अब बात आता है कि क्या अपरिमेय संख्या यानी सेट टी का जो है जेड जो है जेड जो है इसका उपसमुच्चय होगा? तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि परिमेय और अपरिमेय एक दूसरे से बहुत या कहें तो एकदम अपोजिट होते हैं, तो इसका जो है ये सभी जो है कभी सबसेट नहीं हो सकते हैं। ठीक है, एक बात और याद रखना है हमें कि यह अपरिमेय जो है वास्तविक संख्या का सबसेट होगा, यानी टी जो है सबसेट होगा आर का। तो ये कुछ रिलेशन मिले जिसमें ये पता चलता है कि वास्तविक संख्याओं के सबसेट क्या-क्या होते हैं, है ना, वास्तविक संख्या का सबसेट क्या-क्या होता है। ठीक है, इन बातों को भी आप याद रखोगे। चलो अब हम पढ़ेंगे इंटरवल्स, है ना। इंटरवल्स में क्या देखना है आइए देखते हैं आगे। Intervals as subset of R, intervals as subset of R. Hindi में बात किया जाए तो अंतरालों, अंतराल आर के, है ना, अंतराल आर के उपसमुच्चयों के रूप में, अंतराल आर के उपसमुच्चयों के रूप में, उपसमुच्चयों के रूप में, ये इसका हिंदी हो गया। ठीक है, intervals as a set subset of R यानी कि अंतराल आर के उपसमुच्चयों के रूप में। ठीक है, आइए थोड़ा सा मैं इससे पहले आपको एक बात बताना चाहूँ तो हमने एक नंबर लाइन लिया, ठीक है, इधर माइनस इन्फिनिटिव और इधर प्लस इन्फिनिटिव होता है, आप जानते हो। ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो वन टू थ्री, इधर में minus three minus two minus one भी होते हैं, ये भी आप जानते हो। ठीक है, और ये भी जानते हो कि समुच्चय जो होता है वास्तविक समुच्चय का जो है टैबुलर फॉर्म नहीं लिखा जा सकता है। क्यों? क्योंकि जो है दो किसी नंबर के बीच अनंत अनंत रियल नंबर आते हैं और इसलिए जो है इसका सबसेट सॉरी टेबुलर फॉर्म जो है लिखना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। हमने बताया भी था पीछे आपको, ठीक है। आओ, लेकिन जो है यहाँ पे इंटरवल की बात कर दिया है। सपोज that कि हमने एक इंटरवल ये सिलेक्ट कर लिया यहाँ पे, ठीक है, हमने एक इंटरवल यहाँ से ये ले लिया। अब इसके सबसेट के बारे में हमें पढ़ना है जीरो से वन, ठीक है, इसके सबसेट के बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। देखोगे जरा ध्यान से इस चीजों को, हमने यहाँ नंबर लाइन पे जो है एक इंटरवल कहीं भी सिलेक्ट कर सकते हो, मर्जी करे तो यहाँ भी सिलेक्ट कर लो, ठीक है, कहीं भी सिलेक्ट कर लो, ठीक है, उस इंटरवल के बारे में समझना है, ठीक है। आओ जरा ध्यान से, हमने एक नंबर लाइन लिया, ठीक है, इधर माइनस इन्फिनिटिव, इधर प्लस इन्फिनिटिव, zero one two two three, ठीक है। हमने कहा कि हमने एक सिलेक्ट किया इंटरवल, नंबर लाइन पे हमने एक इंटरवल सिलेक्ट किया जीरो से वन तक, ठीक है, जीरो से वन तक, ठीक है। आओ देखिए, पहला नंबर इसमें जो है intervals of as set of R में जो है चार कंडीशन बनते हैं एक इंटरवल को रिप्रेजेंट करने का, ठीक है, चार कंडीशन, उसी को समझना है। पहला कंडीशन है कह रहा है कि x such that x, या ऐसे कहें x belongs to R, x belongs to R, जहां x जो है छोटा बराबर है, सॉरी बड़ा बराबर है जीरो के और छोटा बराबर है दो के, ठीक है, बड़ा बराबर है जीरो के और छोटा बराबर है दो के, ठीक है। या इसको हटा दिया जाए, ऐसे कर दिया जाए, ठीक है। तो हमने तो इंटरवल लिया है कहां से कहां तक भाई, जीरो से टू तक, ठीक है। आप इस स्टेटमेंट को देखो और देखकर कोई बच्चा ये कह देता है कि सर आपने जो इंटरवल लिया है वह जीरो से दो के बीच लिया है, क्या इसमें जो है जीरो शामिल है, इस इंटरवल में जीरो शामिल है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना। तो यह जो है जीरो शामिल है या नहीं है, टू जो है शामिल है या नहीं है। इंटरवल तो हमने जीरो से टू ले लिया, लेकिन कंडीशन बन सकता है ना कि जीरो शामिल है या नहीं है, टू शामिल है या नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत जबरदस्त है, ठीक है। आइए इसका समाधान देखते हैं। क्वेश्चन कहाँ से उठा भाई, तो यह इसमें इंक्लूड है या नहीं है, है ना, इंक्लूड है या नहीं है, यही ना, जीरो इंक्लूड है या नहीं है। देखो अगर ऐसा लिखा है ना, ऐसा लिखा है तो यहाँ पे आप समझो कि यहाँ पे अगर इक्वल्स मतलब कि ऐसा साइन नहीं दिया है ना, तो इसका मतलब है कि ये जीरो जो है इस इंटरवल में जो है शामिल नहीं है। और यहाँ जो है अगर इक्वल नहीं दिया है तो समझो कि इस इंटरवल में जो है टू शामिल नहीं है, ठीक है, टू शामिल नहीं है। दूसरा कंडीशन, दूसरा कंडीशन ये बनता है कि x belongs to R, ठीक है, और जीरो से बड़ा है x और दो से छोटा है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि इस इंटरवल में जो है जीरो शामिल है पर जो है दो आपका इस इंटरवल में शामिल नहीं है, ठीक है, दो जो है इस इंटरवल में शामिल नहीं है। एक और कंडीशन, कंडीशन तीसरा हमारा क्या बनता है, यह बनता है कि x belongs to R, x belongs to R, जहां r, sorry, जहां x जो है वह जीरो से बड़ा है और छोटा बराबर है दो से, ठीक है। यानी कि इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो है इस इंटरवल में जो है जीरो शामिल नहीं है बट दो जो है शामिल है, ठीक है। चौथा कंडीशन बनता है कि x belongs to R और यहाँ पे जीरो से बड़ा बराबर x और छोटा बराबर दो से, ठीक है। यानी कि अब इसका मतलब क्या होता है कि इस इंटरवल में जो है जीरो भी शामिल है और टू भी शामिल है। तो इस तरह से सबसेट और एज इंटरवल में जो है, इंटरवल एज सबसेट में, सबसेट ऑफ are में जो है ये चार कंडीशन बनते हैं किसी भी, किसी भी इंटरवल के लिए। आप ये इंटरवल सिलेक्ट करो तो, ये इंटरवल सिलेक्ट करो तो, मर्जी करे तो ये इंटरवल सिलेक्ट करो तो, किसी भी इंटरवल के लिए जो है यह चार कंडीशन बनते हैं, ठीक है, चार कंडीशन बनते हैं। आइए इसमें कुछ और भी बातें करनी है, ठीक है। अगर इसको दिखाना है, ठीक है, दो शब्द में, दो शब्द में, कह ले दो शब्द में, ठीक है, दो शब्द में दिखाना हो तो क्या करेंगे, ठीक है। तो देखो इसको जो है हम दिखा सकते हैं ऐसे, इसको दिखा सकते हैं ऐसे, और इसको दिखा सकते हैं हम, और इसको हम दिखा सकते हैं। क्या समझ में आया, क्या समझ में आया, क्या समझ में आया? कुछ समझ में आ रहा है? चलो कुछ नहीं आ रहा है कोई बात नहीं है, समझ में आएगा, सारी चीजें समझ में आएगा। देखो अगर जो है, देखो इसमें थोड़ा सा पहले मैं इसको इरेज करता हूँ थोड़ा सा, ठीक है।
चलो देखो, इसको जो है हम बोलते हैं ओपन ब्रैकेट, ओपन ब्रैकेट, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं क्लोज ब्रैकेट। याद रहेगा, ओपन ब्रैकेट है, ये हमारा क्लोज ब्रैकेट है, ठीक है, ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट, ठीक है। अब ओपन ब्रैकेट कब यूज होता है, क्लोज ब्रैकेट कब यूज होता है, ठीक है। तो देखो इसके अकॉर्डिंग जो ये हम लोगों ने नंबर लाइन का जो इंटरवल लिया था 0 1 2, ये इंटरवल जो हम लोगों ने लिया था, इस इंटरवल में 0 शामिल नहीं था, 2 शामिल नहीं था, यानी कि दोनों तरफ ऐसे एलिमेंट थे जो शामिल नहीं थे, तो इसको हम ओपन ब्रैकेट में लिखेंगे, यानी ओपन ब्रैकेट के अंदर इसको बंद कर देंगे और 0 2 लिख देंगे, कॉमा से सेपरेट कर देंगे। ये हो गया इसका जो है सिंपल फॉर्म इस तरह से, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे देखा जाए तो 0 जो है इस इंटरवल में शामिल था, तो इसलिए जिधर शामिल था, जिधर इक्वल्स टू का साइन था उधर हमने बड़ा ब्रैकेट, और जिधर जो है शामिल नहीं था उधर जो है स्मॉल ब्रैकेट, और इसको हम पढ़ सकते हैं ओपन क्लो-, क्लोज्ड ओपन, ठीक है, इसको हम पढ़ सकते हैं closed open interval, open interval, यानी कि हिंदी में बोला जाए तो बंद खुला अंतराल, बंद खुला अंतराल, ठीक है जी, बंद खुला अंतराल, ये इसका रिप्रेजेंटेशन हो गया। अब यहाँ पे देखा जाए तो इंटरवल में 0 शामिल नहीं था तो छोटा ब्रैकेट यानी कर्व ब्रैकेट, और इधर 2 शामिल था तो इधर बड़ा ब्रैकेट यानी क्लोज्ड ब्रैकेट, तो इसे हम कहेंगे open closed, open closed interval. क्या बोलेंगे? ओपन क्लोज इंटरवल, याद रहेगा। और अगर ये है तो इसको हम बोलेंगे भाई क्लोज्ड ब्रैकेट, क्लोज इंटरवल, पूरे पूरे ये क्या है भाई, क्लोज है, क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है। इसको हम बोलेंगे क्लोज्ड इंटरवल क्योंकि इधर दोनों तरफ से जो है ये 0 और 2 जो है शामिल थे, ठीक है, यानी दोनों तरफ जो less than greater than equals to लगा था, तो इसमें हम लिखेंगे क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है। आइए अब अगर ऐसा रहे, ओपन इंटरवल रहे, तो उसको नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, आइए इधर माइनस इन्फिनिटिव, इधर प्लस इन्फिनिटिव, इधर 0 वन टू थ्री फोर, ठीक है। दोनों ही तरफ जो है इंटरवल ऐसा है, ये इंटरवल जिसमें ना जीरो शामिल है ना दो शामिल है, तो इसलिए नंबर लाइन पे जब हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। ये होगा हमारा होल, ठीक है। इसको हम पढ़ते हैं क्या भाई, आ, नोड, इसको हम बोलते हैं नोड, या इसको हम होल भी बोलते हैं, छिद्र, ठीक है। तो अगर जो है नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना हो तो ये होगा हमारा होल, और इधर भी जो है अगर ये टू जो है इस इंटरवल में इंक्लूड नहीं है, शामिल नहीं है, तो यहाँ भी होगा हमारा होल और ये होगा हमारा इंटरवल। इसका मतलब क्या है, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। इसका मतलब है कि इस इंटरवल में जो है जीरो शामिल नहीं है, टू शामिल नहीं है, बाकी सब जो है जितने भी रैशनल नंबर आएंगे वह सभी जो है इस इंटरवल में शामिल है, ठीक है। चलो इसको आओ, तो इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए भी कुछ ऐसा ही होगा, ये जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है जी। यहाँ देखो इसका मतलब क्या है, इस इंटरवल में जो है, इसके इस सिचुएशन में जो है जीरो शामिल है तो जीरो शामिल है तो यहाँ पे डॉट, क्या बाबू डॉट, डॉट का इस्तेमाल करेंगे, जिधर शामिल है उधर डॉट। इंटरवल पूरा सिलेक्ट कर लेंगे, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेंगे, ठीक है। ये टू इसमें शामिल नहीं है भाई, तो टू शामिल नहीं है तो यहाँ पे हम लगा देंगे नोड, ठीक है। ये हो गया हमारा नंबर लाइन पे इसका रिप्रेजेंटेशन। इसके रिप्रेजेंटेशन का बात किया जाए, इंक कम हो गया है ना, थोड़ा सा इंक डाल दिया जाए। चलिए, तो इसमें माइनस इन्फिनिटिव इधर और इधर पॉजिटिव इन्फिनिटिव है, जीरो वन टू थ्री। यहाँ पे क्या देख रहे हैं भाई कि जीरो जो है शामिल नहीं है बट टू जो है शामिल है, तो इसमें क्या करेंगे, जीरो शामिल नहीं है, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेंगे, ये शामिल है तो यहाँ पे डॉट लगा लेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा नंबर लाइन पे इस इंटरवल का रिप्रेजेंटेशन, ओपन क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है। इसकी बात किया जाए तो ये हो गया हमारा माइनस इन्फिनिटिव, इधर हो गया हमारा प्लस इन्फिनिटिव, और इधर जीरो वन टू थ्री, तो इधर ये जीरो भी शामिल है, ये टू भी शामिल है, तो ये हुआ हमारा इंटरवल, क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है जी। तो इस तरह से जो है रिप्रेजेंट करते हैं चीज़ों को, ठीक है। Interval as subset of R में इस तरह से जो है चारों कंडीशन का रिप्रेजेंटेशन हम करते हैं। चलिए आगे जो है एक बार फिर से इसको हम पढ़ेंगे, एक बार फिर से इसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। इसको एक बार फिर से पढ़ेंगे क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे चलिए, तो एक बार फिर से हम पढ़ेंगे क्या बच्चों, पढ़ेंगे हम interval as subset of R, ठीक है। चलो थोड़ा सा मैं बात कर लूँ कुछ मोटी मोटी बातों का, तो इधर आ जाओ कोपचे में, ठीक है। कोपचे में बातों को ध्यान से समझो, then after चलते हैं फिर उधर में हम, ठीक है।
अगर एक कोई इंटरवल सिलेक्ट हुआ, ठीक है, ये सपोज that one two four, ठीक है, ये इंटरवल सिलेक्ट हुआ है वन टू फोर, ठीक है, बीच में और भी जैसे कि टू थ्री, ठीक है, ये इंटरवल सिलेक्ट हुआ क्या भाई वन टू फोर, ठीक है। इस इंटरवल में कुछ मोटी मोटी बातें याद रखोगे। जब दोनों इंड्स वाले जो एलिमेंट हैं वह उसमें इंक्लूड होंगे तो दो तरह के ब्रैकेट, एक क्लोज्ड एक ओपन, है ना। ये होता है हमारा क्लोज्ड और ये होता है ओपन। ये कब यूज होता है, तो जब जो है अवयव जो है अवयव अंतराल में शामिल हो, अंतराल में, अंतराल में शामिल हो, ठीक है। और ये ओपन कब यूज होता है, तो जब अवयव जो है, कौन अवयव, लास्ट वाला इंड, इंड अवयव, दोनों तरफ के इंड वाले अवयव अंतराल में जो है शामिल ना हो, क्या भाई, शामिल ना हो, तब ओपन इंटरवल, ठीक है। नंबर लाइन पे रिप्रेजेंटेशन के टाइम क्लोज इंटरवल के लिए डॉट यूज होता है और ओपन वाले के लिए नोड यूज होता है, ठीक है, याद रहेगा। चलो अब आ जाओ इधर पे, ये इंटरवल हमारा वही है, वन टू फोर की बात हो रही है ना, zero one two three four, ठीक है। आ जाओ इसका नंबर लाइन पे रिप्रेजेंटेशन भी करते चलते हैं, ठीक है। Zero one two three four, ठीक है जी। ये ओपन इंटरवल मतलब का जो है इनके दोनों ही एलिमेंट वन और फोर जो है अंतराल में शामिल नहीं है, ठीक है। तो अंतराल में शामिल नहीं है तो क्या होगा भाई, नोड का यूज, और इसको जो है हम डार्क कर लेंगे। और इधर भी फोर जो है शामिल नहीं है तो इधर भी नोड का यूज, कोई दिक्कत इसमें? चलो ये कौन सा इंटरवल, तो ओपन, खुला अंतराल, ठीक है। ये इसके लिए क्या हो जाएगा बच्चों, तो इधर हो गया माइनस इन्फिनिटिव और इधर हो गया प्लस इन्फिनिटिव, इधर जीरो वन टू थ्री फोर। इधर क्या मतलब क्या है, इधर ओपन, ये क्या है ओपन, ओपन क्लोज्ड, यानी कि खुला बंद अंतराल, यही ना है खुला बंद अंतराल। तो इधर वन जो है शामिल, सॉरी ये जीरो से वन के लिए नहीं ना था, ये था हमारा वन से, ठीक है। तो इसमें इंटरवल हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, ठीक करोगे। इंटरवल जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, ये जीरो तो नहीं होगा, ये वन टू फोर की बात हो रही है ना, तो ये इधर वन शामिल नहीं है, तो यहाँ पे लगेगा हमारा क्या भाई नोड, ठीक है। यहाँ आओ, वन शामिल नहीं है, ओपन क्लोज यानी वन जो है शामिल नहीं है, फोर शामिल है, तो वन शामिल नहीं है तो इसमें नोड, और इसको करेंगे हम डार्क, ठीक है। और यहाँ पे फोर शामिल है तो यहाँ पे डॉट, ठीक है। चलो इधर आ जाओ, तो ये है क्लोज्ड ओपन इंटरवल है ना, इधर क्लोज्ड और इधर ओपन, ठीक है, क्लोज्ड ओपन इंटरवल। इधर minus infinity plus infinity, zero one two three four, one शामिल है यानी कि यहाँ डॉट, फोर शामिल नहीं है यानी कि यहाँ नोड, और इसको थोड़ा सा डार्क कर देंगे। ये हो गया हमारा इंटरवल का नंबर लाइन पर रिप्रेजेंटेशन। ये क्या भाई क्लोज्ड इंटरवल है, दोनों तरफ से ही क्लोज्ड है, zero one two three four, दोनों तरफ से वन भी शामिल है, फोर भी शामिल है, तो ये हो गया हमारा क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है, क्लोज्ड इंटरवल। एक चीज और याद रखना कि ओपन इंटरवल के बदले जो है इस तरह से भी यूज हो जाता है, यानी कि क्लोज्ड इंटरवल को अगर उलट कर लिख दिया जाए ना, मीन्स की जो है यहाँ पे क्या है ओपन इंटरवल है। कहने का मतलब अगर इसको रिप्रेजेंट करना है जैसे इसको, ठीक है, तो ये है ओपन क्लोज्ड इंटरवल, तो इस ओपन वाले के लिए कर्व के जगह पे जो है इसी ब्रैकेट को उलट करके लिख दिया जाए और इसको ऐसे लिखा जाए तो इसका भी मतलब यही है ओपन क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है। और इस वन फोर को जो है, जो हम ऐसे स्मॉल ब्रैकेट में लिखे हैं, इसको अगर ऐसा लिख दिया जाए ना, इसका भी मतलब क्या है भाई, ये क्लोज्ड ब्रैकेट है, सॉरी ओपन ब्रैकेट है, ठीक है। इसको चाहा जाए तो ऐसे भी लिखा जा सकता है, कैसे, तो ये तो शामिल है तो हो गया ये क्लोज्ड, ये फोर शामिल नहीं है तो इसको जो है उलट करके ऐसे लिख देंगे, मीन्स कि ये फोर जो है इसमें शामिल नहीं है, और यहाँ पे तो ये शामिल है, ठीक है। तो इस तरह से भी रिप्रेजेंट करते हैं, याद रखेंगे इस वाले सिंबल को भी, ठीक है, क्योंकि ये, ये देखने के बाद जो है बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इस बात को भी याद रखोगे। तो I hope कि interval as subset of R में कोई समस्या नहीं है। बढ़ते हैं आगे, और यहाँ पे अब हम सीखेंगे क्या भाई, तो सीखना है पावर सेट और यूनिवर्सल सेट, ठीक है। सबसे पहले हम सीखेंगे क्या भाई, पावर सेट।
पावर सेट यानी कि घात समुच्चय, पावर सबसेट नहीं पावर सेट, ठीक है, चलो घात समुच्चय, ठीक है, पावर सेट। देखो पावर सेट होता क्या है, सपोज that ए एक हमने सेट लिया, ठीक है, ए हमने एक सेट लिया जिसमें हमने एलिमेंट लिया टू और फोर, ठीक है, हमने एक सेट लिया ए, ये हुआ टू फोर, और अब इसका हम सबसेट लिखेंगे, ठीक है, सबसेट। तो सबसे पहला बात कि किसी भी सब, किसी भी सेट का सबसेट फाइव होता है, फाइव हुआ, ठीक है। इसका एक और सबसेट क्या हो सकता है, तो टू हो सकता है, टू हुआ, ठीक है। एक और इसका सबसेट क्या हो सकता है भाई, तो फोर हो सकता है, हुआ। एक और इसका सबसेट हो, हो सकता है। अच्छा एक बात हमने बताना आपको भूल गया शायद, याद रखोगे इस बात को भी, ठीक है, बाय मिस्टेक छूट गया। यहाँ नोट डाउन कर लेना बाबू, यहाँ पे जहाँ प्रॉपर्टीज ऑफ सेट पढ़ा रहे थे ना, subset of properties of subset, उप समुच्चयों का गुण जहाँ पे पढ़ा रहे थे ना वहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सा इसको नोट कर ला। सभी समुच्चय जो होते हैं, सभी समुच्चय, सभी समुच्चय अपने आप के, अपने आप का, अपने आप का उप समुच्चय होता है। सभी समुच्चय जो है अपने आप का उप समुच्चय होता है, ठीक है, इस बात को भी याद रखोगे, उप समुच्चय होता है, ठीक है, नोट कर लो भाई, एकदम याद रहना चाहिए, ठीक है। सभी समुच्चय जो है अपने आप का सबसेट होता है। तो ये सेट ए है तो इसका एक सबसेट क्या हो सकता है, खुद यही हो सकता है क्या? जब सभी समुच्चय जो है अपने आप के एक सबसेट होते हैं, मीन्स कि ये ए सेट जो है इसका सबसेट खुद यही सेट हो सकता है, ठीक है। तो ये चार सबसेट मिले किसके, सेट ए के, ठीक है। इन सभी सबसेट का जो सेट होता है, इस सेट ए का सबसेट जितने हुए उसके सेट को हम बोलते हैं पावर सेट ऑफ ए, यानी पावर सेट, ठीक है, power set of A, power set of A. कोई दिक्कत है इसमें? जितने भी इस सेट ए के सबसेट हो सकते हैं उन्हीं का सेट जो होता है वह पावर सेट कहलाता है। परिभाषा की बात किया जाए तो ये होता है वैसा समुच्चय, वैसा समुच्चय, या इस तरह, इस तरह से इसको लिखो, इस तरह से लिखो इसको, किसी समुच्चय, किसी समुच्चय ए का एक के उप समुच्चयों, उप समुच्चयों के समुच्चय को, के समुच्चय, के समुच्चय को घात सेट कहते हैं, घात समुच्चय कहते हैं, घात समुच्चय कहते हैं। ठीक है, किसी समुच्चय ए के उप समुच्चयों के समुच्चयों के समुच्चय को घात समुच्चय कहते हैं। तो ये था हमारा सेट ए और उसके उप समुच्चय बने ये, और इसके समुच्चय को हम कहेंगे घात सेट, यानी पावर सेट ऑफ ए। एक और बात इसमें याद रखने वाली है, क्या है भाई? तो वो बात, वो बात क्या हो सकती है भाई, इसमें याद रखने वाली एक और बात है, वो बात क्या हो सकती है भाई? तो देखा जाए तो मिला क्या हमें कि ये सेट जो है, ए जो सेट है उसी के सबसेट पे डिपेंड कर रहा है पावर सेट। अगर कोई आपसे ये पूछे कि किसी पावर सेट में कितने एलिमेंट हो सकते हैं, कितने एलिमेंट हो सकते हैं, सपोज that एक सेट दे दे, ठीक है, ए इक्वल्स टू आपको दे दे वन टू, ठीक है, और कहे इस सेट, सॉरी इसको बी कर लेते हैं, थोड़ा सा सेट बी कर लेते हैं, कहे इस सेट बी का जो है पावर सेट बनाइए और बताइए कि उसमें कितने एलिमेंट हो गए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा भाई, तो इसका जो है सबसेट बनाना होगा, ठीक है। सबसेट बनाएँगे यानी कि वो इसका जो सबसेट होगा वही number of elements in power set of B में होगा, यानी कि नंबर ऑफ एलिमेंट की बात किया जाए, number of element in power set B, तो ये किस पे डिपेंड करता है बाबू, तो ये डिपेंड करता है इसके सबसेट पे, बराबर हो जाएगा क्या, subset of, subset of set B, subset of set B. ये पावर सेट बी का में एलिमेंट के नंबर की बात किया जाए तो वह डिपेंड करेगा सबसेट ऑफ बी, यानी कि इस सेट बी का जो है जितने भी सबसेट होंगे वही नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे पावर सेट इन बी में, ठीक है, यानी कि ये डिपेंड करता है इसी पे। तो ये निकलेगा कैसे, तो सब तो फटाफट हम इसके लिए क्या करते हैं भाई, फटाफट क्या करते हैं, इसका सबसेट बना देते हैं। तो ये हो गया हमारा फाइव, दूसरा हो गया वन और दूसरा हो गया वन और तीसरा हो गया हमारा टू, ठीक है, और चौथा हो गया हमारा वन और टू, ठीक है। तो ये हो गए पावर सेट। तो एक दो तीन चार, चार एलिमेंट, यानी कि number of power set B में जो है, बी जो है क्या हो गया भाई, फोर हो गया, फोर हो गया ना, फोर। लेकिन थोड़ा सा आओ इधर, आओ इधर आओ, ये तरीका अभी फेल करने वाला है। आओ देखो, इसको हटा लेते हैं। ये तरीका जो हम लोगों ने number of power, number of element in power set B जो निकालने का तरीका हम लोगों ने देखा ना, ये तरीका अभी फेल होगा। हमने सेट सी लिया और इसमें एलिमेंट लिए one two three four five, ठीक है। आजा बाबू, बनाओ अब इसका सबसेट, ठीक है, बनाओ इसका सबसेट फाइव वन टू थ्री फोर फाइव, फिर क्या हो सकता है वन टू, ये भी तो हो जाएंगे ना इस सेट का, ये भी तो सबसेट हो जाएगा। तो वन थ्री करते रह जाओगे, करते रह जाओगे ऐसे ही, one three one four one five, फिर लोगे one two three one two three four one two three four five, ऐसे जो है बहुत सारे सेट बनाते चले जाओगे इसके सबसेट के। तो फिर ना नंबर काउंट करना ना बहुत मुश्किल होने वाला है। आ जाओ, इस पे मत जाना। अगर आपसे number of elements in power set पूछे तो आप इस तरीके को फॉलो मत करना, नहीं तो बर्बाद हो जाओगे। आ जाओ, ये याद रखना कि number of power set, number of power set B आपसे पूछे, पूछा है यहाँ पे, ठीक है, देखना इस एग्जांपल के लिए मैं बात कर रहा हूँ particularly, number of number of element in power set B, तो याद रख लेना ये होता है टू का पावर एम, फॉर्म याद रख लेना, नंबर, नंबर ऑफ, इसको हम ऐसे कह सकते हैं, छोड़ो इसको ऐसे लिख लो, नंबर, इसको ऐसे लिख लो, number of element in power set, in power set, ठीक है, थोड़ा सा इंग्लिश हो रहा है ना, number of elements in power set, याद रखना कि पावर सेट में एलिमेंट्स की संख्या, ठीक है, बराबर होती है two to the power m, जहां वेयर एम बराबर होता है, एम जो है, एम जो है सेट बी का, समुच्चय बी का समुच्चय बी के अवयवों की संख्या होती है, यानी एलिमेंट की संख्या होती है, अवयवों की संख्या होती है। ठीक है जी। Number of element in power set निकालना हो, फॉर्मूला होता है two to the power m, जहां एम जो है समुच्चय बी के अवयवों की समुच्चय है। अब इस पार्टिकुलर सेट के लिए आ जाओ, ठीक है। तो इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए तो क्या हो जाएगा, इसके लिए क्या हो जाएगा, number of power set in set B, number of power set, number of element in power set B equals to two to the power m, two to the power m, जहां एम जो है number of element in set B, तो नंबर ऑफ एलिमेंट वन और वन टू, टू हो गया ना, तो टू का पावर टू मीन्स की फोर। और देखो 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 उतने ही सबसेट आए हैं यहाँ पे, एक दो तीन चार, चार ही सबसेट आए हैं, यानी कि number of power set in, number of element in power set B equals to क्या मिला भाई, फोर मिला ना। उसी तरह से इसको करो, आओ number of element in power set C बराबर two to the power m, जहां एम जो है इस सेट के लिए, तो इस सेट के नंबर ऑफ एलिमेंट तो two to the power five क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू है ना, यानी क्या मिला थर्टी टू, यानी कि number of element in power set B C equals to क्या मिला थर्टी टू, यानी कि इस समुच्चय का जो है थर्टी टू सबसेट हो सकते हैं। और सोचो कि थर्टी टू सबसेट लिखते हैं तो ये बोर्ड भर जाता है, भर जाता ना। हाँ, तो इस तरीके को नहीं अप्लाई करोगे, फार्मूला याद रखोगे। जिस भी सबसेट के लिए, जिस भी सेट के लिए पावर सेट में एलिमेंट की संख्या पूछे, अवयव की संख्या पूछे, तो ये वाला फार्मूला याद रखना। इस फार्मूले को यूज करके two to the power m का फार्मूला यूज कर लेना और उससे जो है number of element in power set आप पता कर सकते हो। चलो ये था हमारा पावर सेट, ठीक है। I hope कि पावर सेट में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, ना ही number of elements in power set, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो अब हम पढ़ेंगे यूनिवर्सल सेट। यूनिवर्सल जिसको हिंदी में हम बोलते हैं सार्वत्रिक समुच्चय, सार्वत्रिक, या फिर हम इसको ये भी बोलते हैं क्या भाई, षष्ठीय समुच्चय, षष्ठीय समुच्चय।
सार्वत्रिक समुच्चय या षष्ठीय समुच्चय इसको बोला जाता है, ठीक है। षष्ठीय, षष्ठीय समुच्चय भी इसे बोला जाता है, यूनिवर्सल सेट, ठीक है। देखिए यूनिवर्सल सेट की परिभाषा की बात किया जाए तो ये होता है हमारा कि किसी विशेष संदर्भ में, क्या भाई, किसी विशेष संदर्भ में, किसी विशेष संदर्भ में कोई समुच्चय, कोई समुच्चय, किसी विशेष संदर्भ में कोई समुच्चय उप समुच्चयों का अधिक समुच्चय हो, उप समुच्चय, उप समुच्चयों का अधिक समुच्चय हो, का अधिक समुच्चय, अधिक समुच्चय हो तो वह सार्वत्रिक समुच्चय हो तो वह सार्वत्रिक समुच्चय, सार्वत्रिक या षष्ठीय समुच्चय, षष्ठीय समुच्चय कहलाता है, समुच्चय कहलाता है, ठीक है जी। किसी विशेष संदर्भ में कोई समुच्चय उप समुच्चयों का, किसी विशेष संदर्भ में कोई समुच्चय जो उप समुच्चयों का अधिक समुच्चय हो, इस तरह से करो, जो उप समुच्चयों का अधिक समुच्चय हो तो वह सार्वत्रिक समुच्चय या षष्ठीय समुच्चय कहलाता है, ठीक है। आओ थोड़ा सा इसके बारे में बात किया जाए। जैसे कि देखो कोई भी सेट हो, कोई भी सेट, जैसे कि हम कहते हैं इंटीजर के लिए, पूर्णांक संख्या के लिए, पूर्णांक संख्या के लिए, इसके लिए विशेष कर आप सोचो तो क्या सोच सकते हो, क्या सोच सकते हो जिसमें यह पूरा पूर्णांक संख्या आ जाए। तो आप कह सकते हो क्या कि परिमेय संख्या जितनी परिमेय समुच्चय का एक बड़ा मतलब कि आप समुच्चय बनाओ, ठीक है, जिसमें यह सभी जो है पूर्णांक संख्या उसमें आ जाए, बिग सेट, बिग सेट बनाओ, एक बड़ा समुच्चय बताओ जिसमें ये पूरे पूर्णांक संख्या आ जाए। तो आप कहोगे कि परिमेय संख्या का समुच्चय जो होगा उसमें यह टोटल जो है क्या हो जाएगा, आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो है आपको यूनिवर्सल सेट की मैं बात करूं, इसका यूनिवर्सल सेट क्या हो जाएगा भाई? परिमेय संख्या का समुच्चय, परिमेय संख्या का समुच्चय। या फिर आप ये भी सोचो, इससे और बड़ा सोचो तो सभी पूर्णांक किसमें आ सकते हैं भाई? तो सभी पूर्णांक वास्तविक संख्या में आ सकता है, मीन्स का एक इसका वास्तविक संख्या भी यूनिवर्सल, वास्तविक संख्या का जो समुच्चय होगा, वास्तविक संख्या का जो समुच्चय होगा ये भी हमारा यूनिवर्सल सेट कहलाएगा। ठीक है, वहीं पे अगर मैं बात करूं प्राकृत संख्या का, प्राकृत संख्या के लिए तो देखो इसके कितने यूनिवर्सल सेट बन सकते हैं। ठीक है, तीन बन सकते हैं। एक तो सभी प्राकृत संख्या वास्तविक संख्या में, सभी वास्तविक संख्या, सभी प्राकृत संख्या जो है वास्तविक संख्या हो सकता है, यानी कि वास्तविक संख्या भी जो है इसका सार्वत्रिक समुच्चय हो जाएगा। वास्तविक संख्या का समुच्चय जो है ये भी हमारा सार्वत्रिक समुच्चय हो जाएगा। दूसरा कि सभी प्राकृत रियल नंबर भी होते, सॉरी रेशनल भी होते हैं, तो परिमेय भी हो जाएगा। परिमेय संख्या का जो समुच्चय होगा वह भी जो है हमारा सार्वत्रिक समुच्चय हो जाएगा। दूसरा कि पूर्णांक संख्या जो है, पूर्णांक संख्या खुद जो है इसका एक बड़ा समुच्चय बनेगा, इससे बड़ा समुच्चय जिसमें जो है यह पूरी प्राकृतिक संख्या इसमें आ जाएगी। तो ये सभी जो समुच्चय बनेंगे, वास्तविक संख्या का समुच्चय, परिमेय संख्या का समुच्चय, पूर्णांक संख्या का समुच्चय, ये सभी प्राकृत संख्या के लिए जो है, प्राकृत संख्या के लिए जो है यूनिवर्सल सेट कहलाएंगे। ठीक है, यूनिवर्सल सेट कहलाएंगे। एक और एग्जाम्पल लिया जाए, जैसे कि हमने कहा कि एक वर्ग, ये वर्ग हमने वर्ग का फोटो बना दिया, ठीक है, इसको हम वर्ग बोलते हैं, तो इसका यूनिवर्सल सेट क्या हो जाएगा? तो ये वर्ग जो है आप जानते हैं क्वाड्रिलेटरल ग्रुप से आता है, क्वाड्रिलेटरल से आता है, क्वाड्रिलेटरल से आता है, तो क्वाड्रिलेटरल, ऑल क्वाड्रिलेटरल जो है, क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल जो है, ऑल क्वाड्रिलेटरल जो है इस वर्ग के क्या हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, सार्वत्रिक समुच्चय हो जाएंगे। या सभी पॉलीगन बहुभुज जितने भी होते हैं वह क्या हो जाएंगे, सभी बहुभुज जो है क्या हो जाएंगे, इसके वर्ग के लिए जो है सार्वत्रिक समुच्चय हो जाएंगे। ठीक है, तो यही है हमारा सार्वत्रिक समुच्चय या षष्ठीय समुच्चय। I hope कि इसमें भी कोई समस्या नहीं है। ठीक है, चलिए करते हैं कुछ क्वेश्चन एक्सरसाइज के। आज के लिए इतना रहने देते हैं क्योंकि क्लास बहुत लंबा हो चुका है। ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में जहां पे हम देखेंगे Exercise 1.3। तब तक के लिए जय हिंद।